दोस्तों ये है मेरे पास SBI का कैश विड्रॉ फॉर्म, यानी जैसे मान लीजिए आप बैंक में जाते हैं, आपको पैसे निकालने की ज़रूरत होता है, तो आपको पता होगा कि एक फॉर्म भर के हम देते हैं तभी हमें पैसा मिलता है। तो आज के इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि इसे किस तरीके से फिल कर सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आप किसी भी बैंक का कैश विड्रॉ फॉर्म आसानी से भर सकते हैं, क्योंकि सभी बैंक का फॉर्मेट सेम होता है। बस जैसे मान लीजिए यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है तो किसी बैंक के पर्ची में यहाँ पे अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन आएगा, यानी सारा डिटेल सेम ही फिल करना है, बट यहाँ पे पोजीशन चेंज हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को देख लीजिए, चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों बात करें सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म को हम ऊपर से भरते हैं और हमेशा कोशिश करें कि कैपिटल लेटर से और ब्लू या फिर ब्लैक पेन से भरे। तो चलिए हम ऊपर से भरना शुरू करते हैं। सबसे पहले अकाउंट होल्डर्स नेम, सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है, नहीं जिसके जो भी बैंक गया है जो अपने अकाउंट से पैसे निकाल रहा है। जैसे मान लीजिए आपको पता हुआ कि ये वाला फॉर्म से वही पैसे निकाल सकता है जिसके बैंक में अकाउंट है। जैसे मान लीजिए मेरे बैंक में अकाउंट है और मैं अपने अकाउंट से खुद ही पैसे निकाल सकता हूँ, कोई और नहीं निकाल सकता, यानी मेरे अकाउंट से सिर्फ मैं ही निकाल सकता हूँ इस फॉर्म को भर के पैसे। तो चलिए मैं अपना नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, R A J S H A R A में देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे नीचे डेट लिखना है जिस भी दिन आप जा रहे हैं, तो मैं लिखता हूँ तेईस बारह दो जीरो टू टू, यानी तेईस बारह दो हज़ार बाईस। उसके बाद यहाँ पे शाखा, जिस भी शाखा में आपका अकाउंट है उसका नाम लिख दीजिए। मैं देता हूँ नेहरू प्लेस। उसके बाद यहाँ पे आएंगे तो अकाउंट नंबर डालना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है यहाँ पे सही सही डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अमाउंट लिखना है कि आप कितने रुपए बैंक से निकाल रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपको सिंपल लिखना है, जैसे मान लीजिए कितने रुपए निकालने हैं, दस हज़ार, तो यहाँ पे दस हज़ार रुपये डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे टेन थाउजेंड ओनली ये टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर मस्ट आपको डालना है, ज़रूर डालिए, ताकि जैसे मान लीजिए कुछ दिक्कत होता है तो आपको कॉल कर ले, यानी बहुत ज़रूरी है मोबाइल नंबर डालना। उसके बाद यहाँ पे जो भी पैसा निकाल रहा है उसका यहाँ पे सिग्नेचर चाहिए, आप साइन कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे कुछ भी नहीं फिल करना है। उसके बाद पीछे में भी एक साइन होता है, बट ये साइन आप मत कीजिए, क्योंकि पीछे में जो साइन होता है वो वेरीफाई करता है, उसके सामने ही जो पैसे निकाल के देता है आपको, ब्रांच में मैनेजर हो जो भी हो, वो अब उसी के सामने आपको करना है। जैसे मान लीजिए आप अगर यहाँ पे साइन करके ले भी जाते हैं तो भी वो अपने सामने एक साइन करवाएगा और उसे वेरीफाई करेगा, इसीलिए पीछे आप ब्लैंक छोड़िए, उसके सामने ही पीछे साइन कीजिए। तो यही था, आपको पता चल गया कि किस तरीके से इस फॉर्म को हम भर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.